नमस्कार दोस्तों, मैं निपुण आलम मैन आप सभी का अनअकैडमी में स्वागत करता हूं। दोस्तों, समान नागरिक संहिता uniform civil code एक बार फिर से सुर्खियों में और चर्चा का विषय बना। विषय कब बना? जब प्रधानमंत्री मोदी जी ने कल 15 अगस्त 2024 को लाल किले की प्राचीर पर भाषण देते हुए समान नागरिक संहिता का मुद्दा उठाया और मुद्दा उठाते हुए इस बारे में कहा कि जो अब समय आ गया है कि जो समान नागरिक संहिता की जगह उन्होंने कहा कि अब एक Secular Civil Code होना चाहिए, यानी कि धर्मनिरपेक्ष नागरिक संहिता होनी चाहिए। और कहा जो वर्तमान नागरिक संहिता है वो जो है कहीं ना कहीं सांप्रदायिक नागरिक संहिता जैसी है, यानी कि उन्होंने कोड किया कि जो समान नागरिक संहिता है वर्तमान में जो लागू है वो कहीं ना कहीं सांप्रदायिक नागरिक संहिता जैसी है। उसकी जगह आवश्यकता है कि एक पंथ निरपेक्ष नागरिकता, आप नागरिक संहिता आपकी होनी चाहिए, यानी कि पंथ निरपेक्ष नागरिक संहिता हमारे यहाँ पर लागू होनी चाहिए। उन्होंने और भी बहुत कुछ बोला, इस स्लाइड में भी बताऊंगा मैं आपको क्या क्या बोला, लेकिन जैसे उन्होंने बोला तो इस पर तमाम तरह की चर्चाएं प्रारंभ हुई। इनके बोलने के बाद विपक्ष की ओर से प्रतिक्रिया भी आई। विपक्ष की ओर से प्रतिक्रिया देते हुए जयराम रमेश ने एक्स पर ट्वीट करते हुए लिखा कि ये जो उन्होंने सांप्रदायिक नागरिक संहिता कहा है ये संविधान का अपमान है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का अपमान है। उन्होंने इस तरह की टिप्पणियां की। एक बार देखें कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने समान नागरिक संहिता पर क्या-क्या बोला है। उन्होंने कहा कि हमारे सुप्रीम कोर्ट ने भी जो समान नागरिक संहिता मुद्दे पर कई बार बात की, वो जिक्र कर रहे थे शाहबानो केस के बारे में, वो जिक्र कर रहे थे सरला मुदगल केस के बारे में, वो जिक्र कर रहे थे शायरा बानो केस के बारे में, और भी अनेकों केस के बारे में चर्चा कर रहे थे। लेकिन उसके बाद भी जो भेदभावपूर्ण प्रणाली है कहीं ना कहीं वो सांप्रदायिक नागरिक संहिता जैसी है, यानी कि Communal Civil Code जैसा है। धर्म के आधार पर यह ऐसा कानून है जो धर्म के आधार पर विभाजित करता है और भेदभाव को क्या करता है, बढ़ावा देता है। वो कहते हैं कि आज आधुनिक समाज में जो मॉडर्न सोसाइटी है उसके अंदर किसी भी तरीके से स्थान नहीं हो सकता कि जो धर्म के आधार पर क्या करे, भेदभाव पैदा करे। जरूरत है कि अब धार्मिक भेदभाव को खत्म किया जाए। साथ ही उन्होंने कहा कि सांप्रदायिक नागरिक संहिता के 75 वर्षों के बाद भी हम एक धर्मनिरपेक्ष नागरिक संहिता नहीं ला पाए हैं और बदलाव महत्वपूर्ण है कि बदलाव हो जाएगा। और फिर उन्होंने कहा, देखिए बड़ा इंटरेस्टिंग, कि धार्मिक भेदभाव को खत्म करेगा कि अगर हम एक Secular Civil Code लेकर आए तो जो धर्म के आधार पर भेदभाव है, जो डिस्क्रिमिनेशन है, उसको समाप्त करेगा और आम नागरिकों द्वारा महसूस किए जाने वाली खाई को पाट पाएगा। यानी कि जब एक नागरिकता होगी, यानी कि समान सिविल नागरिकता होगी, तो क्या होगा कि जो एक भेदभाव या एक जो अंतर है धर्मों के बीच में वो खत्म होगा और सब एक सूत्र में बनेंगे, जिससे भारत की जो यूनिटी है वो और ज्यादा क्या होगी, मजबूत होगी। आखिर दोस्तों वो समान नागरिक संहिता की बात जो बोल रहे थे वो है क्या, पहले वो जाने, फिर इस मुद्दे पर हम पूरी चर्चा करेंगे, पूरा डिस्कशन हम लोग करेंगे। हम जानेंगे सुप्रीम कोर्ट ने इसमें क्या क्या कहा, इसके पक्ष में लोग का तर्क क्या है, विपक्ष में तर्क क्या है, संविधान सभा के सदस्यों का कहना क्या था, इसमें नेहरू जी की भूमिका क्या थी, उनको बोलना क्या था। इसके अलावा हम बात करें कि अंबेडकर जी का कहना क्या था, के एम मुंशी जैसे लोगों का कहना क्या था जो संविधान सभा के सदस्य थे, उन सब के बारे में क्या क्या था। और फिर बाद में हम एक कंक्लूजन पर भी जाएंगे और साथ ही बात करेंगे पॉलिटिक्स पर कि इसमें होने वाली राजनीति क्या है, पॉलिटिक्स क्या है, कि बीजेपी क्या राजनीति कर रही है, कांग्रेस क्या राजनीति कर रही है, उसको भी हम जानने का, छूने का प्रयास करेंगे। आर्टिकल 44 भारत के संविधान में हम जानते हैं भाग 4, जिसको हम नीति निर्देशक तत्व, शॉर्ट में उसको हम डीपीएसपी बोलते हैं, उसके बारे में आर्टिकल 44 जो है, आर्टिकल 44 जो है भाग 4 के डीपीएसपी के आर्टिकल 44 में, और आप जानते हैं डीपीएसपी वो हैं जो संविधान के माध्यम से राज्य को एक निर्देश देते हैं और कहते हैं कि जितना जल्दी हो, जैसे व्यवस्था हो, जैसे माहौल हो, आपको ये सारे डीपीएसपी को क्या करना है, लागू करना है। जब हम आर्टिकल 37 को पढ़ते हैं, 38 को पढ़ते हैं, तो ये जो आर्टिकल्स हैं वो सीधा-सीधा एक निर्देश देते हैं। इसलिए कहा भी जाता है कि डीपीएसपी जो है वो जनता के द्वारा सरकार को दिया हुआ एक आज्ञा पत्र है और सरकार को, राज्य को इन निर्देशों का पालन करते हुए राज्य का क्या करना है, संचालन करना है। उसी डीपीएसपी के आर्टिकल 44 क्या कहता है, वहां कहा गया है कि राज्य भारत के समस्त राज्य क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता प्राप्त कराने का प्रयास करेगा। ये राज्य का कर्तव्य होगा कि वो एक समान सिविल संहिता को क्या करे, लागू करे। लेकिन <clears throat> मैं इसको समान सिविल संहिता की जगह एक वो शब्द मैं यूज कर रहा हूं, समान नागरिक संहिता। मैंने क्यों इस वर्ड को यूज किया, समान नागरिक संहिता, आइए जानते हैं। थोड़ा सा मैं पहले कोशिश करूंगी आपको बताऊं कि समान नागरिक संहिता आखिर है क्या। जब हम uniform civil code की बात करते हैं, समान नागरिक संहिता की बात करते हैं, तो इसका मायना क्या है? इसका मायना कदाचित भी ये नहीं है कि जो हमारी प्रथाएं हैं, हमारी परंपराएं हैं, हमारे जो रिचुअल्स हैं वो बदल दिए जाएंगे, उनमें किसी भी तरह का कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। समान नागरिक संहिता का अभिप्राय केवल इतना ही है कि जो तीन हमारे व्यक्तिगत मामले होते हैं, और वो कौन से व्यक्तिगत मामले? एक तो हमारा विवाह और तलाक का मामला, यानी कि शादी तलाक का मामला, दूसरा विरासत का मामला और तीसरा गोद लेने का मामला।
इन तीन मामलों में सभी धर्मों के लिए एक से प्रावधान लागू हो जाएंगे। यही है समान नागरिक संहिता। इसका मतलब ये नहीं है कि अगर हम फेरे लेकर अपनी शादी करते हैं तो वो जो की तो रहेगी। अगर हम कबूलनामा कर कर, यानी कि जो हम शादी देखते हैं मुस्लिम परिवारों में जो शादी होती है, कबूलनामा कर कर जो शादी होती है वो जो का तो रहेगी। जैसे क्रिश्चियनिटी में होती है, हर धर्म में जैसे होती है, वो जो का तो रहेगी। उसमें किसी तरह का रिचुअल्स में, हमारी प्रथाओं में, हमारी परंपराओं में कोई परिवर्तन नहीं होगा। एक सिंपल सी बात जानिएगा, राज्य कभी भी हमारे व्यक्तिगत मामलों में हस्तक्षेप नहीं करता। और खास तौर से जब हम बात करते हैं उदारवादी राज्य की, भारत का जो हम बात करें, भारत राज्य एक उदारवादी राज्यों की श्रेणी में आता है। ये व्यक्ति को पर्याप्त स्वतंत्रता देता है, लेकिन जब वो व्यक्तिगत स्वतंत्रता दूसरे की व्यक्तिगत स्वतंत्रता में बाधा उत्पन्न करती है, जैसे तलाक अपनी मर्जी से ले लिया, बदले में कोई गुजारा भत्ता भी नहीं दिया, तो ये मामला क्या हुआ, एक व्यक्ति का नहीं दूसरे व्यक्ति के जीवन से जुड़ गया। तब राज्य क्या करता है, बीच में इंटरवीन करता है, चाहे वो तलाक का मामला हो, आपका विरासत का मामला हो, गोद लेने का मामला हो। जब एक व्यक्ति से दूसरा व्यक्ति जुड़ता है और उनके बीच में कोई विवाद उत्पन्न होता है, तब राज्य इंटरवीन करता है, नहीं तो हमारे व्यक्तिगत जीवन के अंदर राज्य का कोई हस्तक्षेप नहीं होता। तो इस बात को बहुत, क्योंकि कई बार इस प्रकार का भ्रम फैलाया जाता है कि जब समान नागरिक संहिता आ जाएगी तो क्या होगा, हमारे जो रिचुअल्स हैं, हमारी जो प्रथा परंपराएं वो सब बदल जाएंगी। ऐसा कदाचित भी नहीं है। ये केवल और केवल तीन मामलों से लेकर है। और अभी प्रश्न बनता है, जैसे मैंने कहा कि मैं इसको समान सिविल संहिता ना कर कर बल्कि समान नागरिक संहिता कह रहा हूं, उसका कारण क्या है? देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ जो मामले होते हैं वो दो तरह के मामले होते हैं, आपराधिक मामले और सिविल मामले। आपराधिक मामलों में अगर हम देखें तो आपराधिक मामलों में कोई भी धर्म हो, कोई भी धर्म हो, सबके लिए एक से लो है, एक से कानून है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं है, कोई अंतर नहीं है। जो एक धर्म के मानने वाले लोगों को पनिश किया जाएगा अपराध करने पर, वही दूसरे धर्म के लिए। यहाँ पर किसी तरह का कोई समस्या नहीं है। जब हम सिविल मामले में बात करते हैं तो सिविल मामले में भी दो मैटर आते हैं, एक तो सार्वजनिक मैटर, एक आपके व्यक्तिगत मैटर। सार्वजनिक मैटर में भी आपकी ऑलरेडी समान सिविल संहिता लागू है, समान सिविल संहिता। इसलिए मैंने कहा कि मैं इसको समान सिविल संहिता नहीं कह रहा हूं, बल्कि समान नागरिक संहिता, क्योंकि जैसे हम व्यक्तिगत मामलों में जाएंगे तो नागरिकता मामला आ जाएगा। और जब हम तीन मामलों की बात कर रहे हैं, शादी, तलाक, विरासत और गोद, ये भी कहीं ना कहीं सार्वजनिक मैटर से जुड़ जाते हैं, क्योंकि ये केवल एक इंडिविजुअल का मैटर नहीं है, शादी हम अपने आप से तो करते नहीं, शादी हम दूसरे से करते हैं। तलाक भी होगा तो दूसरे पर्सन से करेंगे, विरासत का मामला भी होगा तो परिवार के बीच में विरासत का मामला होगा, गोद लेने में भी होगा किसी को गोद लिया जाएगा। उस मैटर को, यानी कि जहां पर दूसरा बंदा जुड़ जाता है, दूसरा व्यक्ति जुड़ जाता है, उस मैटर में, तीन मैटर में आपकी बात की जा रही है। बाकी आप अगर मंदिर जाके पूजा पाठ करते हैं आपको कोई रोकने वाला नहीं है, आप मस्जिद जाके नमाज अदा करते हैं कोई रोकने वाला नहीं है, आप गुरुद्वारे जाते हैं, आप बौद्ध मंदिर में जाते हैं, कहीं भी जाते हैं, जो भी आपके रिचुअल्स हैं उसमें कोई परिवर्तन होने वाला नहीं है। अब दोस्तों बात करें, <clears throat> जब मैंने कहा आपराधिक तो हमको समझ में आता है, आपराधिक मामला कोई मैटर ही नहीं है, कोई हत्या करता है, अपराध करता है, वो सब आपके आपराधिक मैटर। सिविल मैटर में जो बहुत सारे कानून जो समान रूप से लागू हैं, आप देखें जो सिविल मैटर में बात करें, जो सार्वजनिक मामले हैं, तो बहुत से ऐसे कानून हैं जो किसी धर्म में भेदभाव नहीं करते। जैसे भारतीय अनुबंध अधिनियम, यानी कि भारतीय अनुबंध जो अधिनियम है उसमें कोई इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में कोई भेदभाव नहीं है। भारत नागरिक प्रक्रिया संहिता जो सीआरपीसी, अब तो ये चेंज हो गया, कोड ऑफ सिविल प्रोसेस, ये कोई परिवर्तन इसमें चेंजेस नहीं था। फिर माल बिक्री अधिनियम यानी कि आपका सेल ऑफ गुड एक्ट, इसमें कोई कोई भी किसी तरह का भेदभाव नहीं है, सभी धर्म पर लागू होता है। संपत्ति हस्तांतरण अधिनियम, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट, इसमें किसी तरह का कोई परिवर्तन नहीं होता। भागीदारी अधिनियम, पार्टनरशिप एक्ट, इसमें किसी तरह का कोई परिवर्तन नहीं होता। और जो पूर्व में लागू था साक्ष्य अधिनियम आदि, जो एविडेंस एक्ट था, उसमें भी किसी तरह का कोई भी भेदभाव नहीं था। हालांकि अब ये भी परिवर्तन हो चुका है, क्योंकि जो तीन कानून थे आईपीसी, सीआरपीसी और आपका एविडेंस कोड जो था, इन तीनों के नए हमारे कानून आ चुके हैं। लेकिन अगर हम देखें तो वहां पर किसी भी तरह का कोई भी अंतर नहीं था। तो जो <clears throat> अब दोस्तों प्रजनन बात करें कि जो व्यक्तिगत कानून है वे कौन से कानून हैं जो भेदभाव करते हैं। हमारे हम देखें तो व्यक्तिगत कानून के संदर्भ में अगर हम देखें तो यहाँ पर हमारे पास में तीन कानून मेन रूप से हैं। पहला तो है हिंदू विवाह अधिनियम 1955 जो 1956 से लागू हुआ था। ये हिंदू विवाह अधिनियम सिख, जैन और बौद्ध तीनों पर लागू होता है, तीनों पर समान कानून लागू होता है, समान कानून। फिर शरिया कानून 1937 ये मुस्लिम समुदाय पर लागू होता है, ये मुस्लिम के लिए व्यक्तिगत कानून पर्सनल लॉ अलग से है। फिर हम देखें आपका ईसाई विवाह अधिनियम 1872, ये ईसाई समुदाय पर लागू होता है। तीसरा आपका चौथा है पारसी विवाह और तलाक अधिनियम 1936, ये पारसी पर लागू होता है। यहूदियों के लिए किसी तरह का कोई कानून भारत में लागू नहीं है। जो यहूदियों के लिए कानून चलता है वो बंबई हाईकोर्ट के द्वारा दिए गए जो निर्देश है उसके माध्यम से यहूदियों का जो व्यक्तिगत कानून है वो लागू होता है। दोस्तों जब हम बात करते हैं इस कानून की, व्यक्तिगत कानून की, तो व्यक्तिगत कानून को लेकर आप देखें, जैसे मैंने कहा यहूदी नाम मात्र की पॉपुलेशन है और उसके लिए मुंबई हाई कोर्ट को लेकर आपका निर्देश चल रहे हैं, उसको मान भी रहे हैं। फिर पारसी की हम बात करते हैं तो पारसी का भी व्यक्तिगत लॉ अलग से है, लेकिन पारसी की जनसंख्या बहुत कम है, गिनती की एक लाख के करीब आबादी आपकी होगी, तो वो भी बहुत ज्यादा चर्चा में आता नहीं है। तीसरा जो है हम ईसाई यानी कि क्रिश्चियन अधिनियम की अगर हम बात करते हैं तो इस एक्ट ने भी, देखिए हम जानते हैं क्रिश्चियनिटी की भी भारत में बहुत बड़ी जनसंख्या नहीं है, तो ये भी विवादों में रहता नहीं है। और एक दूसरी बड़ी बात क्या है कि जो ईसाई विवाह अधिनियम है उसने अपने आप को हमेशा मॉडिफाई भी करते रहे। जैसे जैसे हमारे यहाँ पर न्यायपालिका के रिफॉर्म्स आते रहे, डिसीजन आते रहे, तो उसके अकॉर्डिंग ईसाई विवाह जो अधिनियम है उसने अपने आप को मॉडिफाई भी किया। लेकिन समस्या कहाँ पर आती है? शरिया लॉ के अंदर। जो शरिया लॉ है इसने कभी अपने आप को मॉडिफाई नहीं किया। और बात इंटरेस्टिंग बात यह है कि ब्रिटिश ने भी कोई कोशिश नहीं की कि शरिया लॉ में चेंजेस किए जाएं। ब्रिटिश के बाद भी संविधान सभा ने प्रयास किया लेकिन माना नहीं गया, तो उन्होंने भी कोई चेंज नहीं किया। यहाँ तक कि सुप्रीम कोर्ट के निर्णय आने के बावजूद भी इसमें कोई चेंजेस नहीं किया गया। तो यही विवाद का विषय बनता है, विवाद का विषय बनता है कि भाई शरिया लॉ को जब हम बात करते हैं कि भारत एक सेकुलर स्टेट है तो हम कैसे मान्यता दे सकते हैं। सेकुलर स्टेट की पहली शर्त यही है, पहली शर्त, पहली कंडीशन यही है कि सभी धर्मों के लोगों के लिए एक सा कानून होगा। अगर हम दावे से कहते हैं कि भारत एक सेकुलर स्टेट है तो सेकुलर स्टेट के लिए एक ही लॉ होना चाहिए। यह सबसे बड़ी दलील है यूसीसी को लेकर कि जब हम एक सेकुलर स्टेट की बात कर रहे हैं तो दुनिया का कोई भी ऐसा सेकुलर मुल्क नहीं है जहां पर आपका एक कानून लागू ना हो। तो सेकुलर बनाना है तो सही मायने में सेकुलर होना चाहिए। और दूसरा हम देखें, इस प्रकार की व्यवस्था आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगी। अगर हम जाते हैं थेरोक्रेटिक स्टेट्स के अंदर जाते हैं, यानी कि जो धर्म तंत्र संबंधी राज्य हैं, वहां भी आपको एक कानून मिलेगा, सेकुलर स्टेट में भी आपको एक कानून मिलेगा। तो प्रश्न उठता है कि भारत में दो दो कानून क्यों, अलग अलग लॉ क्यों, अलग अलग कानून क्यों? इसी पर दोस्तों क्या पूरी बहस है, इसी पर हम चर्चा करेंगे। अब हम देखें ब्रिटिश का दोस्तों क्या नजरिया था, ब्रिटिश को लेकर क्या सोच थी। देखिए ब्रिटिश की अगर हम बात करते हैं तो ब्रिटिश ने हिंदू धर्म के अंदर जो कुरीतियां थी, चाहे वो सती प्रथा को लेकर हम बात करें, चाहे विधवा विवाह को लेकर बात करें, तमाम चीजों में उन्होंने क्या क्या परिवर्तन किया। वो बात अलग है कि बहुत सारे जो हमारे बुद्धिजीवी जो हिंदू थे उन्होंने इस मुद्दों को उठाया, चाहे राजा राममोहन की बात हम बात करें, और भी बहुत सारे हमारे यहाँ पर जो इस विद्या विद्या सागर की हम बात करें, इन सब ने मुद्दों को उठाया, ब्रिटिश में साथ भी दिया और एक कोड बनाने का हिंदुओं के लिए प्रयास भी किया, काफी रिफॉर्म्स भी किए।
लेकिन उन्होंने मुस्लिम समुदाय को नहीं छेड़ा कि नहीं, इनको छोड़ने की आवश्यकता नहीं है, कहीं ना कहीं कुछ बवाल या विवाद हो सकता है, जो भी सोच रही होगी। एक्चुअली रीजन ये भी था कि मुस्लिम से ही सत्ता ब्रिटिश ने ली थी, तो ब्रिटिश चाहते नहीं थे कि मुस्लिम को छेड़ा जाए। कुछ सही बातें रही होंगी, मैं इतिहास में ज़्यादा जाना नहीं चाह रहा क्योंकि जाऊंगा तो एक समय लग जाएगा, उस समय के नेताओं के जो बयान है वो निकालने पड़ेंगे, वो बताने बहुत समय लग जाएगा। लेकिन कुल मिला के बात यह है, कंक्लूजन ये है कि ब्रिटिश ने मुस्लिम समुदाय में जो परिवर्तन होने चाहिए थे, जो रिफॉर्म्स होने चाहिए थे, उनकी उसमें कोई ज़्यादा रुचि नहीं थी। इसको हम डिवाइड एंड रूल के तहत भी देख सकते हैं कि अलग-अलग लो रहेंगे तो इससे क्या होगा, एक बंटवारा, एक आपका जो डिवाइडर डिवाइड है वो बने रहेगा दोनों समुदाय के बीच में। अगर एक हो जाता तो लॉर्ड मैकाले जब विधि आयोग बनाया गया था तब भी कर सकते थे, लेकिन नहीं किया। हालांकि हम देखें तो 1835 में ब्रिटिश सरकार ने एक रिपोर्ट जरूर दी थी और कहा था कि भाई एक लो होना चाहिए, लेकिन बाद में देखते हैं जो 1860 में विधि आयोग के द्वारा जो विधि लाई गई वो केवल हिंदू के संदर्भ में थी, मुस्लिम के संदर्भ में नहीं थी, क्योंकि उससे पहले आप अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हमारे यहाँ हो चुका था और अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था वो हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक था, जिसमें दोनों ने मिलकर क्या किया था, ब्रिटिश से फाइट की थी। अब दोस्तों हम बात करते चले, जब ब्रिटिश की बात खत्म हो गई, अब ब्रिटिश बाहर चले गए, अब मौका मिला हमें अपने देश के संविधान निर्माण करने का। तो बात करें कि संविधान सभा में यानी कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में uniform civil code को लेकर क्या बात थी। अगर हम बात करते हैं संविधान सभा के अंदर, तो संविधान सभा के अंदर हम देखें तो 23 नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को समान नागरिक संहिता पर, समान नागरिक संहिता पर uniform civil code के लिए बहस प्रारंभ हुई थी दोस्तों। और यहाँ पे हम देखें जैसी ये बहस प्रारंभ हुई तो कुछ मुस्लिम सदस्य, मुस्लिम सदस्यों की अगर हम बात करते हैं तो ये मुख्यतः तीन नाम थे वहां पर। हम इस्माइल साहब, एक आपका नजीरुद्दीन अहमद और आपका पोकर साहब बहादुर। इन्होंने आपत्ति जताई और उन्होंने कहा कि जब आप uniform civil code की बात कर रहे हैं तो उसमें मेंशन कीजिए कि ये जो है समुदायों के व्यक्तिगत कानून को प्रभावित नहीं करेगी और धार्मिक समुदाय की स्वीकृति के बिना व्यक्तिगत कानून में कोई हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा। इनका कहना यह था कि अगर आप uniform civil code की बात कर रहे हैं तो आप एश्योर करो, किस बात को एश्योर करो कि जो ये आप प्रावधान कर रहे हैं, समान नागरिक संहिता की बात करना चाह रहे हैं, समान कानून लाने की बात करना चाह रहे हैं, तो उसमें किसी भी तरीके से समुदायों के व्यक्तिगत कानून को प्रभावित नहीं करेंगे। व्यक्तिगत कानून यानी कि शरिया लॉ हो, चाहे वो क्रिश्चियन विवाह अधिनियम हो, उसमें किसी तरह का परिवर्तन नहीं करेंगे। और अगर कोई परिवर्तन होगा भी तो धार्मिक समुदायों की स्वीकृति के बिना नहीं होगा, इस बात को एश्योर करो। लेकिन <clears throat> जब हम बात करते हैं कि यूसीसी के समर्थन में कौन कौन थे, के एम मुंशी साहब थे, अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर समर्थन में थे और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ये समर्थन में थे। इनका कहना था कि नहीं, भारत की यूनिटी के लिए जरूरी है कि हमको एक कानून लाना चाहिए, समान सिविल संहिता लानी चाहिए। ये तीनों उसके वकालत कर रहे थे। के एम मुंशी ने तो वकालत करते हुए, यूसीसी की वकालत करते हुए ये तक कहा, मैं उन्हीं के देखिए क्या था कि मैं जरूरी कोशिश किया कि उन्हीं के ही जो उन्होंने बोला उसी बात को आप पढ़ें ताकि अर्थ का कुअर्थ ना हो, और मैं देखता हूँ कई बार इंटरप्रिटेशन बदल जाती है, तो एक बार आप इसको देखिए क्या बोला उन्होंने। के एम मुंशी ने कहा कि मुस्लिम मित्रों को यह समझना चाहिए कि जितना जल्दी हम जीवन के प्रति इस अलगाववादी दृष्टिकोण को, जीवन जितना जल्दी हम जीवन के प्रति इस अलगाववादी दृष्टिकोण को, जीवन के प्रति अलगाववादी, अलगाववादी मतलब तुम्हारा अलग हमारा अलग, ये अलगाववादी दृष्टिकोण भूल जाएंगे उतना देश के लिए बेहतर होगा। उन्होंने कहा हिंदू भी विरासत और उत्तराधिकार संबंधित व्यक्तिगत कानूनों में सुधार के समर्थक नहीं करते हैं, समर्थन नहीं करते हैं। कि भाई आप देखिए कि जो हिंदू हैं, हिंदू भी समर्थन नहीं करते हैं, किसका, विरासत की बात करें, उत्तराधिकार की बात करें, लेकिन हमने फिर भी उनको क्या किया, लागू किया, उन्होंने स्वीकार भी किया, क्योंकि वो इसे धर्म का हिस्सा नहीं मानते। लेकिन पूछा कि दृष्टिकोण से महिलाओं के लिए समानता कैसे संभव होगी जो मौलिक अधिकार का हिस्सा है। अब देखिए इंटरेस्टिंग बात उठा, उठा दी बात को कि भाई देखो हिंदू भी जो है, चाहे वो विरासत का मामला हो, उत्तराधिकार का मामला हो, उसमें जो आपका समान नागरिक संहिता है वो भी स्वीकार नहीं करते हैं, लेकिन उनके लिए भी लाया जा रहा है। और दूसरा, जब हमारे संविधान में हम कहते हैं आर्टिकल 14, आर्टिकल 15 जैसे प्रावधान करते हैं, आर्टिकल 15 क्या कहता है, धर्म जलज, धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होगा। तो यहाँ पर लिखा है कि धर्म और लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं होगा। अब एक धर्म की महिला को बहुत सारी क्या मिल रही है, उनको सुरक्षा मिल रही है, और दूसरे धर्म की महिलाओं को सुरक्षा नहीं मिल रही है। तो ये तो संविधान का जो हमारा मौलिक सिद्धांत है समानता, वो समानता के सिद्धांत का क्या कर रहा है, उल्लंघन कर रहा है। आर्टिकल 14, आर्टिकल 15 का प्रत्यक्ष उल्लंघन कर रहा है, वो क्या संभव होगा, ये मुंशी साहब बोल रहे थे। फिर वही हम देखें अंबेडकर जी ने इस बारे में क्या बोला। अंबेडकर जी पहले से ही यूसीसी का समर्थन कर रहे थे। उनका कहना यह था, यहाँ तक कि नेहरू जी से टकरार भी इस बात पे हो गई थी कि भाई जब आप ला ही रहे हैं कानून एक जैसा तो सभी के लिए एक जैसा आना चाहिए। अंबेडकर जी इसके पूरे हिमायती थे। लेकिन शुरुआत में जब देखा अंबेडकर जी ने कि मुस्लिम समुदायों ने अनुच्छेद में पेश किए संशोधन को स्वीकार करने से इनकार किया, तब अंबेडकर जी ने कहा कि विवाह और उत्तराधिकार जैसे पहलुओं को छोड़कर पहले से समान आपराधिक कानून और समान नागरिक कानून मौजूद हैं। जैसे भी मैंने आपको कहा आपराधिक यानी जो क्रिमिनल लॉज हैं वो सबके लिए समान रूप से हैं, और बहुत सारे आपके क्या है सिविल कानून, जैसे भी मैंने आपको कॉन्ट्रैक्ट अधिनियम बताया, आ, हमारे सीआरपीसी आईपी जो मैंने बताया, ये सब आपके पहले से लागू हैं।
और दूसरा अंबेडकर जी ने एक दलील और दी कि मुस्लिम पर्सनल लॉ जो है ऐतिहासिक रूप से भी पूरे भारत में यूनिवर्सल नहीं रहा है। कि अगर हम मुस्लिम पर्सनल लॉ की बात भी करें जो ब्रिटिश टाइम से चलता आ रहा है, वो भी हम देखें तो पूरे भारत में एक सा रहा ही नहीं है। कभी हम इसको कह सके यूनिवर्सल रहा है, ऐसा नहीं रहा है। कब नहीं रहा है, उन्होंने इसको उदाहरण भी दिया। और 37 तक जब हम मुस्लिम पर्सनल लॉ के आवेदन अधिनियम पारित किया, तब तक उत्तर प्रदेश, मध्य प्रांत, बॉम्बे मुसलमानों पर उत्तराधिकार के मामलों में बड़े पैमाने पर हिंदू कानून के द्वारा शासन किया जाता था। उन्होंने उदाहरण दिया कि यूपी की हम बात करें, मध्य प्रांत की बात करें, बॉम्बे की बात करें, तीनों जगह जो हिंदुओं पे कानून लागू होते थे वही मुस्लिमों पे कानून लागू होते थे। तो अब इसकी आपत्ति क्यों, अब इसको लेकर आपत्ति नहीं की जानी चाहिए, ये अंबेडकर जी का विचार था। लेकिन बाद में अंबेडकर जी अपने इस विचार में थोड़ा परिवर्तन करते हैं, क्योंकि देखिए मकसद एक था, मकसद ये था कि देखिए देश आजादी मिली थी, संविधान को जल्दी से लागू करना था, तमाम तरह के मुद्दे थे, उन पर फोकस करना था। तो अंबेडकर जी ने कहा कि चलिए इस पे आगे बढ़ते हैं। और आगे बढ़ते उन्होंने क्या बोला ये भी जरूरी है जानना। अंबेडकर जी ने कहा कि भविष्य में समान नागरिक संहिता में स्वैच्छिक प्रवेश का संकेत दिया। उन्होंने कहा कि ये स्वैच्छिक प्रवेश होना चाहिए, इच्छा से होना चाहिए। यह पूरी तरह संभव है कि भविष्य की संसद, यानी कि जो भविष्य में 1950 का संविधान लागू होने के बाद भविष्य की संसद एक शुरुआत के रूप में प्रावधान कर सकती है कि संहिता उन लोगों पर लागू होगी जो यह घोषणा करते हैं कि वे इससे आबद्ध होने के लिए तैयार हैं। यानी कि अगर कोई स्वेच्छा से समान नागरिक संहिता से जुड़ना चाहे तो उनके लिए संसद कानून बना सकती है। यानी कि उन्होंने कहा कि इसको एक प्रयोग के रूप में, अनुप्रयोग के रूप में लागू किया जा सकता है और भविष्य में इसको हम लोग धीरे धीरे इसको क्या करें, लागू करें। यही दोस्तों हम बात करें हिंदू कोड बिल को लेकर, क्योंकि जब हिंदू कोड बिल आया था, यानी कि हिंदुओं के लिए जब 1900 हिंदू विवाह अधिनियम हिंदू कोड बिल आया तो इसका भी बहुत ज्यादा विरोध हुआ था। हिंदू कोड बिल क्या था दोस्तों जाने, बी एन राव 1941 में समिति बनाई गई थी जो हिंदू कानून को क्या थी, संहिताबद्ध करने के लिए, हिंदू कानून को संहिताबद्ध किया जाए, यानी कि उसको एक कोड बनाया जाए। उत्तराधिकार अधिनियम 1956 को अपनाया गया, फिर हम देखें तो हिंदू उत्तराधिकार अपनाया गया। और साथ ही अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग बात है, लैंगिक न्याय, यानी कि लैंगिक रूप से न्याय करने के लिए, लैंगिक रूप से न्याय को लागू करने के लिए चार कानून दोस्तों पारित किए थे उस समय हिंदू कोड बिल के तहत। हिंदू विवाह अधिनियम पारित किया गया, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम पारित किया गया, हिंदू अल्पसंख्यक और संरक्षकता अधिनियम पारित किया गया और साथ ही हिंदू दत्तक ग्रहण और रखरखाव अधिनियम लागू किया गया, जो हिंदुओं पर, सिखों पर, बौद्धों पर और जैनों पर, यानी कि जो जैन समाज है सभी पर, इन चारों कम्युनिटी पर समान रूप से लागू हुए। ये चार कानून 1956 में क्या था, सभी समुदाय के ऊपर उसी समय लागू हुए।
अब देखिए, इस कानून को लेकर दोस्तों जैसे ही आपका हिंदू कोड बिल लागू हुआ तो तकरार, सबसे फेमस जो तकरार थी, बहुत से हिंदुओं में भी विरोध हुआ। हिंदुओं ने कहा कि नहीं, हम इसको स्वीकार नहीं करते, लाना है तो सबके लिए लाओ, कुछ ऐसी मांग कर रहे थे। कुछ कह रहे थे कि सरकार कौन होती है कि हमारे जो धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप करने वाली। और खुद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हमारे उसमें प्रेसिडेंट थे, वो खुद हिंदू कोड बिल के क्या थे, विरोधी थे। लेकिन नेहरू जी ने इन सब विरोधों को देखते हुए भी इस हिंदू कोड बिल को क्या किया, लागू किया, इस पर आगे चले। लेकिन <clears throat> लेकिन मुस्लिम पर्सनल लॉ में सुधार नहीं हुआ और जो UCC के पीछे जो संवैधानिक दृष्टि थी उसके विपरीत था। अब जो हमारी UCC का प्रावधान था, UCC कहता है कि भाई सिंपल सी बात है, अगर भारत एक सेकुलर स्टेट है तो सेकुलर स्टेट के लिए एक सा कानून होना चाहिए। UCC कहता है समान नागरिक संहिता होनी चाहिए। तो नेहरू जी ने हिंदू कोड बिल को तमाम विरोधों के बाद भी, यहाँ तक कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के विरोध के बाद भी लागू किया, सब विरोध को दरकिनार करते हुए। लेकिन मुस्लिम पर्सनल लॉ में उन्होंने कोई परिवर्तन नहीं किया। जो देखा जाए तो हमारी संवैधानिक जो मूल भावना थी, यानी कि UCC का जो भाव था, उसके विरुद्ध था। दोस्तों, न्यायपालिका की बात करें, <clears throat> न्यायपालिका ने भी UCC को लागू करने के लिए अनेकों आदेश दिए, अनेकों डिसीजन दिए, जिसमें तीन डिसीजन बहुत मायने करते हैं। एक तो शाहबानो केस, एक सरला मुदगल केस और एक शायरा बानो केस। जो आपका शाहबानो केस है, ये उन्नीस सौ पचासी में दोस्तों आपका केस आया था। इसमें क्या था कि एक बुजुर्ग महिला, जिनकी आप ये तस्वीर भी देख रहे हैं, इनको गुजारा भत्ता को लेकर, बुजुर्ग यानी कि आपका वृद्ध अवस्था में इनको उनके पति ने तलाक दिया और तलाक के लिए सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया कि भाई तलाक के बाद इनको मानसिक रूप से भत्ता मिलना चाहिए। लेकिन हुआ क्या कि भारत में मुस्लिम ने आंदोलन किया, प्रदर्शन किए। उस प्रदर्शन से राजीव गांधी सरकार ने क्या किया, सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को बदल दिया। और केवल निर्णय को नहीं बदला, सीआरपीसी के अंदर भी चेंजेस भी किए। और चेंज करते हुए क्या कहा, चेंज करते हुए कहा कि जो सीआरपीसी की धारा 125 है वो मुस्लिम समुदाय की महिलाओं पर लागू नहीं होगी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि 179 रुपीस पर मंथ दिया जाना चाहिए, लेकिन राजीव गांधी सरकार ने एक <clears throat> संसद के द्वारा एक बिल पास कराया। बिल था आपका मुस्लिम महिला तलाक पर संरक्षण का अधिकार अधिनियम 1986, और इसके तहत सीआरपीसी की धारा जो थी 125 के अंदर ये चेंज कर दिया कि जो ये कानून है सीआरपीसी का, ये मुस्लिम महिलाओं पर लागू नहीं होगा। अब दोस्तों यहीं से बात शुरुआत हुई कि जब सुप्रीम कोर्ट कह रहा है तो कम से कम सुप्रीम कोर्ट की तो बात माननी चाहिए थी, लेकिन राजीव गांधी सरकार ने इसको नहीं लागू किया। इसके बाद सरला मुदगल केस आया था, यहां पर भी ये बात उठी थी कि भाई जो आपका जो सरगा सरला मुदगल केस है, इसमें दोस्तों दो याचिकाएं लगी थी कोर्ट के अंदर। मामला क्या था, दो केसेस थे। मामला ये था कि कुछ हिंदू जो हैं अपना धर्म बदलकर दूसरी शादी कर लेते थे, उसके संदर्भ में एक मामला आया था। तब भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इस प्रकार के जो ये नए नए विवाद आते हैं, इन विवादों का एक ही समाधान है कि यूसीसी लागू कर दिया जाए। यूसीसी लागू करने से क्या होगा कि जो पर्सनल लॉज का जो मिसयूज होता है वो नहीं होगा, लेकिन वो समय नहीं किया गया। और आईपीसी की धारा <clears throat> 494 को दोस्तों क्या था, इसके प्रावधान को दरकिनार कर दिया गया। फिर दोस्तों एक शायरा बानो केस आया, ये 2017 का केस है। इसमें एक 40 वर्ष की जो महिला थी, इनके पति ने पत्र के माध्यम से इनको तलाक दे दिया था। तब ये मामला सुप्रीम कोर्ट गया और सुप्रीम कोर्ट ने ट्रिपल तलाक का जो व्यवस्था थी उसको असंवैधानिक करार दिया। बाद में आप जानते हैं कि 2019 में इस वाला जो सुप्रीम कोर्ट ने जो डिसीजन दिया था उसके लिए कानूनी बना दिया गया कि अब ट्रिपल तलाक जो है वो गैर कानूनी है, असंवैधानिक, उसके लिए कानून बना दिया गया है आफ्टर द सुप्रीम कोर्ट. तो यानी कि सुप्रीम कोर्ट भी तीन निर्णयों में इस प्रकार की बात बोल चुका है। <clears throat> अब यूसीसी के समर्थन में भी बहुत से तर्क दिए जाते हैं, इसके विरोध में भी तर्क हैं। पहले हम बात करते हैं पक्ष में तर्क कि यूसीसी के पक्ष में तर्क क्या है। पहला, पंथ निरपेक्ष राज्य। देखिए, जब हम एक सेकुलर स्टेट की बात करते हैं, एक पंथ निरपेक्ष राज्य की बात करते हैं, तो पंथ निरपेक्ष राज्य में एक बात यही कही जाती है कि विधि निर्माण में धर्म आधार नहीं होना चाहिए, विधि निर्माण में सामाजिक और आर्थिक हित होने चाहिए। अगर एक सेकुलर स्टेट धर्म को देखकर कानून बना रहा है, नियम बना रहा है, रूल पास कर रहा है, एक्ट पास कर रहा है, तो वो सही मायने में सेकुलर नहीं है। सेकुलर स्टेट में तो जो कानून पारित करने का आधार होना चाहिए वो सामाजिक आर्थिक आधार होना चाहिए। दूसरा, विश्व के किसी भी पंथ निरपेक्ष राष्ट्र में ऐसे कानून नहीं है, वहां पर एक ही कानून है, तो हमारा ही क्यों अलग तरीके का पंथ निरपेक्ष बना रखा है? अगर पंथ निरपेक्ष कह रहे हैं तो सही मायने पंथ निरपेक्ष होना चाहिए। और एक धर्म राष्ट्र में, जैसे मैंने कहा कि जो थेरोक्रेटिक स्टेट्स हैं, सऊदी है, ये सब जो कंट्री शरिया लॉ लागू करते हैं, या हम म्यांमार में जाए हैं तो वहां पर बुद्ध के अकॉर्डिंग वहां पे चलाया जाता है। तो जो उस प्रकार हम देखें अलग अलग देशों में जो अलग अलग यहाँ पर थेरोक्रेटिक स्टेट्स हैं वहां भी एक कानून है, तो हमारे यहाँ पर अलग क्यों? दूसरा, कहा गया कि जो ये कानून है, यानी कि जो आपका यूसीसी ना होने से, यानी कि जो पर्सनल लॉ होने से, ये कहीं ना कहीं हमारे संवैधानिक प्रावधान का भी उल्लंघन करते हैं और यूसीसी जो है वो हमारे संवैधानिक प्रावधानों के भी अनुकूल है। जैसे आर्टिकल 15, आर्टिकल 15 का मैंने भी आपको जिक्र किया। आर्टिकल 15 ये कहता है कि भारत में धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म के आधार पर, जन्म स्थान के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होगा, उसको उल्लंघन करता है। आर्टिकल 21, आर्टिकल 21 क्या कहता है? सभी को जीने का अधिकार है, गरिमा के साथ, डिग्निटी के साथ जीने का अधिकार है। अब जिस महिला के साथ भेदभाव होता है धर्म के आधार पर, तो उसकी गरिमा का क्या हुआ, उसके सम्मान का क्या हुआ? फिर फंडामेंटल ड्यूटीज के विरुद्ध है। फंडामेंटल ड्यूटीज कहती है कि महिलाओं को, अगर चौथी हमारी फंडामेंटल ड्यूटीज देखें तो उसमें कहा गया महिलाओं का सम्मान किया जाएगा, तो लैंगिक न्याय के आधार पर भी यूसीसी लागू होना चाहिए। आर्टिकल 25 दोस्तों ये कहता है, आर्टिकल 25 निरपेक्ष नहीं है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। आर्टिकल 25 जो हमको ये अधिकार देता है कि हम अपने अंतःकरण के अनुसार किसी भी धर्म को स्वीकार कर सकते हैं। आर्टिकल 25 हमें यह भी अधिकार देता है कि हम ईश्वर के साथ जैसा संबंध रखना चाहें, हम जिस रूप में स्वीकार करना चाहें, साकार निराकार जिस रूप में चाहें, ये आपकी इच्छा, आर्टिकल 25 ये देता है। आर्टिकल 25 आपको ये अधिकार देता है कि आप जिस धर्म को स्वीकार करते हैं उसके अनुसार आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, उपासना कर सकते हैं, आप पूजा कर सकते हैं, गुरुद्वारे जा सकते हैं, नमाज कर सकते हैं। आर्टिकल 25 ये अधिकार देता है कि जिसको आप स्वीकार करते हैं धर्म को, उसको आप पब्लिकली डिक्लेरेशन कर सकते हैं। आप कह सकते हैं, आप गर्व से कहो कि हम हिंदू हैं, गर्व से कहो कि हम क्या हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, मुस्लिम हैं, जो भी आप चाहें उसकी पब्लिकली डिक्लेरेशन कर सकते हैं। आप करते भी, जब कोई फॉर्म भरते हैं तो वहां पे डिक्लेरेशन आप अपना धर्म, रिलीजन भरते हैं। जिस धर्म को आप स्वीकार करते हैं उसका प्रचार प्रसार भी कर सकते हैं, ये आर्टिकल 25 आपको अधिकार देता है। लेकिन जहां आर्टिकल 25 में प्रावधान दिए हैं तो वहीं उसके कुछ अपवाद भी हैं कि राज्य अगर देखेगा तो धर्म के आधार पर अगर अव्यवस्था हो रही है, पब्लिक ऑर्डर डिस्ट्रॉय हो रहा है, इस प्रकार का कुछ चीजें हैं, तो उस पर प्रतिबंध भी लगाए जा सकते हैं। तो यही कहा जा रहा है कि आर्टिकल 25 जो है वो निरपेक्ष नहीं है, एब्सोल्यूट नहीं है, वो सापेक्ष है। तो यानी कि यह धर्म क्या, ये यह कहता है कि धर्म सामाजिक उद्धार में रोड़ा नहीं बनेगा, कि अगर कोई सोशल रिफॉर्म्स हो रहा है तो धर्म उसके आड़े नहीं आएगा, क्योंकि राज्य को पूरी व्यवस्था आर्टिकल 25 में एज ए एक्सेप्शनल आप देखेंगे आर्टिकल 25 दो को, तो वहां प्रावधान दिए गए हैं। फिर हम देखें तो यूसीसी के अभाव में विधियों का दुरुपयोग होता है, जैसे अभी मैंने सरला मुदगल केस में आपको बताया कि एक हिंदू पुरुष ने आ, शादी की दूसरी महिला से, तो मुस्लिम बनकर शादी की, तो ये इसका मिसयूज भी हो रहा है। इस मिसयूज को जैसे आपका अभी शायरा बानो केस में कहा, शाहबानो केस में कहा, और भी, भी बहुत सारे मसले हैं, उनमें ये मामले होते हैं।
साथ ही दूसरा क्या है, यूसीसी के पक्ष में तर्क कि राष्ट्रवादी भावना को बल मिलेगा, हम एक हैं तो कानून भी एक होना चाहिए, एक राष्ट्र एक कानून। तो इससे जो यूनिटी है और यूनिटी मजबूत होगी तो दोस्तों इंटीग्रिटी मजबूत होगी। सिंपल सी बात है, एक देश एक कानून, एक देश एक संविधान, दो संविधान क्यों जब देश एक है तो। तो इससे राष्ट्रवादी भावना, राष्ट्र की एकता मजबूत होती है। कानून में सरलता होगी। अगर कल को सरकार जो है विवाह, विरासत, उत्तराधिकार के सभी जो मुद्दे, जो जटिलताएं हैं कि <clears throat> आप वकील के पास जाओ, मेरे एक मित्र थी, उनका कुछ मामला था, मुस्लिम थी वो, अब उनका कुछ मसला था तो वो गई वकील के पास बात करने के लिए, तो वकील ने कहा भाई ये तो मैं नहीं जानता ज़्यादा, मैं इस मामले में ज़्यादा एक्सपर्ट नहीं हूँ, आप दूसरे वकील के पास जाओ। तो मैं देखता अगर एक कानून होता तो एक वकील भी मामले को सॉर्ट आउट कर देता, उसी को सब जानकारी होती। तो ये जो जटिलताएं हैं, ये जटिलताएं क्या होंगी, समाप्त होगी। तो ये तो पक्षकारों का तर्क है। अब जो विपक्ष में है उनका कहना क्या है, उनका कहना यह है कि विशुद्ध रूप से जो ये यूसीसी लाया जा रहा है ये इसमें केवल कोरी राजनीति है। और कोरी राजनीति कैसी है, मांग केवल सांप्रदायिक राजनीति के संदर्भ में हो रही है। उनका कहना है कि जो भारत में कम्युनल पॉलिटिक्स होती है उसके कारण ये मांग हो रही है यूसीसी की, पहली बात। दूसरी बात उनका है कि बहुसंख्यकवाद को थोपना है, कि जो मेजोरिटेरियन पॉपुलेशन कह रही है, जो मेजोरिटी कह रही है, उस बात को थोपना है। अब यहाँ पर बात उठती है कि अगर सांप्रदायिक राजनीति की बात हो रही है तो भाई आपका हम बात करें संविधान सभा में, वहां तो कोई सांप्रदायिक राजनीति नहीं थी। सांप्रदायिक राजनीति के परिणाम स्वरूप तो बंटवारा हो चुका था, वहां पे कोई बात नहीं थी। और जब हम संविधान की बात कर रहे हैं, संविधान आर्टिकल चौवालीस कह रहा है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कह रहे हैं, के एम मुंशी कह रहे हैं, अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर कह रहे हैं, जब ऐसे लोग कह रहे हैं तब तो बहुसंख्यकवाद की बात नहीं थी। और बहुसंख्यकवाद का मतलब ये नहीं है कि आपकी परंपराएं को, आपके रिचुअल्स को, आपकी प्रथाओं को, उनको बदल के रख दिया जाएगा। वो जो के तो रहेंगी, जैसे चल रही वैसी चल रही है। बहुसंख्यकवाद तो ये होता है कि जो बहुसंख्यकवाद जिस प्रकार के रिचुअल्स करते हैं वो थोपना का कर दिया जाए, वो तो ऐसा नहीं हो रहा है। तो ये तर्क थोड़ा सा हजम नहीं होता है, लेकिन कुल मिला के वही दोस्तों इसमें कहा संवैधानिक प्रावधान जो आर्टिकल 25 है वो धर्म को मानने की स्वतंत्रता देता है। ये भी मैंने आपको बताया, ये विपक्ष का तर्क है। लेकिन मैं क्या कह रहा हूं कि आर्टिकल 25 जो है वो एब्सोल्यूट नहीं है, वो सापेक्ष है। हम आर्टिकल 25 के आड़ में होने वाले सामाजिक सुधार को रोक नहीं सकते। आर्टिकल 14, वो कह रहे हैं कि आर्टिकल 14 समानता की अवधारणा के विरुद्ध है, कि जब हमें आर्टिकल 14 ये अधिकार देता है कि समानता है, लेकिन समानता के साथ साथ वहां पर जो दिए गए आपके प्रोविजंस हैं उसके भी कुछ एक्सेप्शंस हैं, अपवाद हैं, उसके विरुद्ध बैठता है आर्टिकल 14 के।
फिर समवर्ती सूची, विपक्ष वालों का तर्क यह है कि ये समवर्ती सूची का विषय है, कौन से, शादी विवाह आदि सभी, इसको अगर आपका क्या करेंगे, केंद्र सरकार कानून बनाएगी तो ये कहीं ना कहीं क्या होगा, जो भारत का संघात्मक ढांचा उसके विरुद्ध होगा। लेकिन आप जानते हैं दोस्तों, समवर्ती सूची के ऊपर कानून बनाने का अधिकार केंद्र और राज्य दोनों का है, और अगर केंद्र राज्य के कानून में किसी तरह का गतिरोध होता है तो केंद्र का कानून मान्य होता है। अगर ये कानून राज्य सूची का विषय होता तो एक बार को मान सकते थे कि संघात्मक ढांचे का उल्लंघन होगा, लेकिन ये तर्क भी उतना वाजिब नहीं है। फिर तर्क ये है कि जो अनुसूची पांच और अनुसूची छह के जो प्रावधान है, इनकी जो एसटी समुदाय के लिए हैं, तो एसटी समुदाय पर इसको कैसे लागू करेंगे? अब देखिए, एसटी समुदाय किसको कहा जाता है? एसटी समुदाय वो है कि जो अन्य जो हमारी कम्युनिटीज हैं, जो भारत के अन्य जो जनसंख्या है उनसे अलग हटकर है। एसटी समुदाय अन्य समुदाय से बिल्कुल डिफरेंट है, उनके लिए अलग से प्रावधान है। अब उनके प्रावधान से अगर तुलना की जाए तो ये तो वैसे भी जायज नहीं बैठता है, ये लॉजिकली नहीं है। यानी कि अगर हम आदिवासी समाज से तुलना कर रहे हैं तो उसका तुलना का तो कोई आधार ही नहीं है। आदिवासी समाज क्या है कि जो मूल धारा से अलग हटकर अपनी संस्कृति को संजोए हुए है, अपनी संस्कृति को लेकर चल रहा है, उससे तर्क नहीं है। फिर यहाँ पे कहा गया एक विपक्ष तर्क ये भी है कि आर्टिकल 371 ए जो नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में शादी विवाह की जो व्यवस्था है उन पर ये कैसे लागू होगा। अब ये भी जो दोस्तों जो तर्क है कि नॉर्थ ईस्ट में जो है, जैसे मैंने अभी कहा आपको कि जब हम बात करते हैं इंडिविजुअल राइट्स को लेकर, हमारी कल्चर, कस्टम, रिचुअल्स में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। परिवर्तन कहाँ पे हो रहा है कि जब दो लोगों के संबंधित मैटर्स हैं वहां पर सिक्योरिटी की बात, वहां सुरक्षा की बात है, वहां पर ये बात हो रही है। चलिए कुल मिलाकर ये विपक्ष है। निष्कर्ष हम बात करें, कुछ लोग तर्क ये कहना है कि सबकी सहमति ली जाए, कॉमन कंसर्न लिया जाए, लेकिन दोस्तों जैसे मैंने अभी आपको कहा कि जब हिंदू कोड बिल लागू हुआ तब भी तो सबका समर्थन नहीं था, तब भी तो सबकी स्वीकृति नहीं थी, तब भी तो आगे बढ़ाया गया। देखिए नैतिकता और कानून दोनों में अगर हम बात करें तो राज्य जो चलता है वो नैतिकता की बातें तो की जाती हैं, लेकिन व्यवस्था बनती है कानून से। आप कितना भी जन जागरूकता अभियान चला लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, लेकिन जब तक कानून नहीं होगा तब तक परिवर्तन नहीं आएगा। तो परिवर्तन तभी आएगा जब लो होगा। तो लो और नैतिकता, यानी कि कानून और नैतिकता, इन दोनों में अगर आपको क्या करना है, चुनना है, तो आप कानून को चुनेंगे, ना कि नैतिकता को आप चुनेंगे। क्योंकि नैतिकता तो क्या नहीं की बात है भाई, डॉक्टर गांधी जी भी ये बात को बोलते थे कि जब नैतिकता आ जाएगी, सब लोग नैतिक हो जाएंगे तो क्या होगा, नैतिक होने के बाद ऑटोमेटिकली राज्य की आवश्यकता नहीं होगी। लेकिन ये तो एक राम राज्य का आदर्श सर्वोदय, उससे की बातें हो गई, क्या उससे हुआ? तो कानून जरूरी है। राज्य कानून से चलता है, कानून से ही परिवर्तन आते हैं, नैतिकता से नहीं। अंबेडकर जी, गांधी जी में इसी बात की लड़ाई थी। गांधी जी बोलते थे कि हम समाज सुधार कार्यक्रम करेंगे, अंबेडकर जी ने कहा ऐसा कोई परिवर्तन नहीं आएगा, कानून बनाइए, लॉ बनाइए, लॉ से परिवर्तन आता है। सही बात है। कल को सरकार कहेगी सड़क पे आपको शराब पी के वाहन नहीं चलाना है, कोई मान जाएगा इस बात को लेकर? जब वो चालान करता है तब लोग मानते हैं थोड़ा बहुत। दूसरा हम ये कह सकते हैं कि भाई चलिए इसको एकदम से नहीं, चरणबद्ध तरीके से इसको लागू किया जाए, यानी कि सिक्वेंशियली हम देखें तो आपका चरणबद्ध तरीके से लागू किया जाए। जैसे सरकार ने प्रयोग भी किया, उत्तराखंड में लागू किया, और अभी देखिए दो तीन प्रोविजन तो लागू हो चुके हैं। जैसे हम देखें आपका ट्रिपल तलाक आपका समाप्त हो चुका है, फिर आपका वक्फ बोर्ड बिल के ऊपर भी बातें हो रही हैं, तो धीरे से चरणबद्ध तरीके से इसको हम लागू कर सकते हैं। धार्मिक रूढ़ियों के बजाय इसे लोकहित के रूप में स्थापित किया जाए। इसको ये कहा जाए कि पब्लिक इंटरेस्ट में है, इसको धर्म का एंगल लेने की जरूरत ही नहीं है। और जैसा कि मैं आपको खुद ही कह रहा हूं, जो के एम मुंशी जी कह रहे थे कि लैंगिक न्याय के संदर्भ में इसको लिया जाए, तो बिल्कुल सही बात है। लैंगिक न्याय के रूप में अगर इसको लाया जाए और इसको लोकहित यानी कि सब कल्याण के लिए इसको लाया जा रहा है, उस संदर्भ में लाया जाए, ना कि ये ना हो कि एक धर्म इसको कहे कि हमारे ऊपर आक्रमण हो रहा है, दूसरा धर्म ये कहे कि अच्छा हुआ लागू हो गया, तो इस प्रकार के धर्म का एंगल इसको ना दिया जाए, तो ये बेटर तरीके से क्या हो सकता है, लागू हो सकता है। अब दोस्तों हम UCC के बारे में अगर हम पॉलिटिक्स की बात करें तो थोड़ा सा मैं इसको पॉलिटिक्स की बात भी आपको बताऊं कि UCC को लेकर पॉलिटिक्स कैसे हो रही है, इसको आप समझने का प्रयास कीजिएगा। देखिए, पॉलिटिक्स शुरू होती है, अगर राजनीति शुरू होती है तो राजनीति शुरू हो जाती है तभी से जब आपका हिंदू कोड बिल लागू होता है। हिंदू कोड बिल, भाई अगर आपने क्या किया, हिंदुओं के लिए एक बिल लाया तो मुस्लिम पर्सनल लॉ में आपको करना चाहिए था, तो जब नहीं लाए तो यहीं पर नेहरू जी को कहा गया कि नेहरू जी जो हैं वो तुष्टीकरण की राजनीति कर रहे हैं, तुष्टीकरण की, कि वो एक समुदाय को अपना वोट बैंक बनाने के लिए, उसको प्रसन्न करने के लिए तुष्टीकरण की, इम्पीचमेंट यानी कि आपका तुष्टीकरण को क्या कैसे अपीजमेंट करना चाहिए, तुष्टीकरण करना चाहिए, वो पॉलिसी वो लेकर चल रहे हैं। फिर जब आपका शाहबानो केस आया, अब शाहबानो केस ने तो और रहा सहा इसको आगे बढ़ा दिया, यानी कि शाहबानो केस ने इसको और आगे बढ़ा दिया। शाहबानो केस में स्थिति तो और ज्यादा बदल जाती है, परिवर्तन हो जाता है शाहबानो केस के अंदर। तो जब शाहबानो केस आता है, वहां पर जब क्या सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को बदल दिया जाता है, यहां तक कि सीआरपीसी में चेंजेस कर दिए जाते हैं। उसके बाद इस मुद्दे को जो यहां तक एक तरीके से आप देखें तो जो लैंगिक न्याय का मुद्दा था।
उसको कहीं ना कहीं यहां से आने के बाद इसका राजनीतिकरण होना शुरू हुआ। और यहाँ पे हम देखें तो बीजेपी जब हम बात करते हैं, भारतीय जनता पार्टी की हम बात करते हैं, तो बीजेपी जब बनती है 1980 में तो उसने अपने तीन मुद्दों को बेसिकली बनाया, राम मंदिर का मुद्दा, 370 का मुद्दा और UCC का मुद्दा। ये बीजेपी का 1980 से ही कोर मुद्दे रहे हैं, दोनों के दोनों, तीनों के तीनों कोर मुद्दे। अब देखिए, राम मंदिर का जो मुद्दा था वो बीजेपी पूरा कर चुकी है, 370 का मुद्दा वो पूरा कर चुकी है और अब UCC के मुद्दे पर काम कर रहे हैं और यूके के अंदर वो लागू ऑलरेडी कर भी चुके हैं। बीजेपी ने तभी से इस मुद्दे को बना लिया अपना, और ये कहीं ना कहीं फिर धर्म की ओर राजनीति पहले से शुरू हो जाती है, फिर ये धर्म का एंगल इसमें जुड़ जाता है। अब दोस्तों बात देखें तो शुरुआत तो हुई आपकी नेहरू जी से राजनीति करने की, धर्म के आधार पर बंटवारा करने की, फिर इसको आगे बढ़ाया जाता है और जैसे जैसे सरला मुदगल केस आता है, शायरा बानो केस आता है, तो इन सब केस से इसमें राजनीति होती चली गई और अलग-अलग वोट बैंक को कहीं ना कहीं केंद्रित करके यह राजनीति शुरू हो गई। अब हम वर्तमान में बात करें, वर्तमान में क्या संभव है? भाई बीजेपी, जैसे मोदी जी ने कहा कि अब समय आ गया है। एक तो क्या था कि इस बार जो बीजेपी के अलायंस गवर्नमेंट बनी तो ये माना जा रहा था कि बीजेपी अब इस मुद्दे को नहीं उठाएगी क्योंकि इतना बहुमत नहीं है, लेकिन बीजेपी जैसे प्रधानमंत्री मोदी जी ने इस मुद्दे को बोला और बोलते हुए किस तरह से बोला ये महत्वपूर्ण था। कहा कि अभी तक जो हमारे यहाँ पर सिविल कोड लागू था, uniform civil code, वो सांप्रदायिक नागरिक संहिता लागू थी, उसके जगह जरूरी है पंथ निरपेक्ष नागरिक संहिता लाने की। तो ये एक मैं कहूंगा कि एक बहुत बड़ा गोल फिटिंग किया है। अब किसी आधार पर कांग्रेस को इसमें बचाव करने में दिक्कत होगी क्योंकि सेकुलर कोड बिल से इसको जोड़ दिया गया है तो बीजेपी के। लेकिन बीजेपी के साथ समस्या वर्तमान में क्या है कि उसके जो घटक दल हैं, चाहे वो हम बात करें जेडीयू की और चाहे हम बात करें इसमें टीडीपी की, ये जो घटक दल हैं इसमें इन्होंने बड़ी सावधानी से बरत रहे हैं। हम टीडीपी की बात करें, हालांकि टीडीपी की अभी तक कोई प्रतिक्रिया तो आई नहीं है, लेकिन टीडीपी को आप जानते होंगे जब वक्फ बोर्ड बिल में जो संशोधन हुए थे उन संशोधनों को लेकर कुछ आपत्ति जताई थी। तो अभी हम टीडीपी को लेकर पूर्ण रूप से तो नहीं बोल पाएंगे टीडीपी का स्टैंड क्या रहेगा, क्योंकि इस मामले तो बोले नहीं है, लेकिन वक्फ बोर्ड में जो संशोधन का बिल आया है उस पर उन्होंने कुछ आपत्तियां जताई थी। हम जदयू की बात करें तो इन्होंने ओपनली तो कुछ बोला नहीं है, लेकिन पत्र लिखा है और पत्र के माध्यम से उन्होंने कहा है कि हम सामाजिक सुधारों के विरोध में तो नहीं है, <coughs> लेकिन UCC जो है एक जटिल मुद्दा है और ये राज्यों की सहमति से होना चाहिए। तो अब देखना यह है कि बीजेपी ने इस मुद्दे को उठाया है, अब बीजेपी इसको कैसे आगे लेके चलती है, विपक्ष की प्रतिक्रिया कैसे आती है, क्योंकि मैं मान रहा हूं अगर हम राजनीतिक रूप से बात करें तो मोदी जी ने जो इसको सांप्रदायिक सिविल कोड से जोड़ा और फिर पंथ निरपेक्ष सिविल कोड से उसको जोड़ने का प्रयास किया, तो ये कहीं ना कहीं बीजेपी का एक तरह से एक अच्छी स्थिति में, यानी कि उसको एडवांटेज दे दीजिए कि सेकुलर, हम सेकुलर हैं। तो सेकुलर की जो बात करते हैं, जो बीजेपी पे एक आरोप लगता था कि बीजेपी जो है कम्युनल पॉलिटिक्स करती है, तो बीजेपी ने उसको सेकुलर पॉलिटिक्स से जोड़ दिया है। तो अब देखना होगा आगे कैसे होता है, लेकिन मैं इस बात के पूर्ण समर्थन में हूँ कि कभी भी जो परिवर्तन आता है वो केवल कहने से नहीं, कानून से आता है। और 75 साल संविधान को लागू हुए 75 साल होने वाले हैं, आज़ाद हुए 78 ईयर हमने अभी आपका Independence Day Celebrate किया है, कल 15 अगस्त हमने सेलिब्रेट किया है। इतने साल हो गए, लगभग 3 पीढ़ियां निकल जाती हैं। तो 3 पीढ़ियों में जब परिवर्तन नहीं आया तो फिर कब होगा? क्या हम 100 साल इंतजार करें, 200 साल इंतजार करें? इससे कहीं ना कहीं एक भेदभाव रहता है और कहीं ना कहीं दोनों वर्गों के बीच में, जो मैंने हिंदू मुस्लिम की बात की, उसमें एक विवाद का कारण बनता है। हम एक हैं, देश हमारा है, कानून भी एक होना चाहिए। तो इससे क्या होगा, जो यूनिटी है उसको लाने में मदद मिलेगी। और जो एक सेकुलर का कॉन्सेप्ट होता है, उस सेकुलर के कॉन्सेप्ट को सही मायने में जमीन स्तर पर क्या होगा, लागू होगा। तो एक कानून होना चाहिए, आखिर में दलील हम कह सकते हैं। लेकिन इसमें अगर आम सहमति बनाई जाए, कॉमन कंसर्न बनाया जाए, सभी पार्टियों को साथ लेके चला जाए, एक बाकायदा विमर्श किया जाए, और खुद प्रधानमंत्री जी ने भी कहा कि राष्ट्रीय स्तर पर बहस भी होनी चाहिए, एक विमर्श बनाया जाए और लोगों को समझाने का प्रयास किया जाए कि धर्म के विरोध में नहीं है, ये यूनिटी के लिए है, ये धर्म के विरोध में नहीं है, ये सामाजिक सुधारों के लिए है, ये लोक हित में है। अगर इस प्रकार के माहौल को लेकर बना के चले, इसको विक्ट्री और लूजर बनकर हम पेश करें कि ये नहीं कि एक समुदाय ये कहे कि हम जीत गए, हमने कर दिखाया, एक समुदाय कि हम हार गए, हम बचा नहीं पाए, उस तरह से नहीं, इसको एक लोक हित के तरह से लेके चले, एक सोशल रिफॉर्म्स के तरह लेके चले, तो मुझे लगता है यकीनन ये बेहतर तरीके से लागू हो सकता है। और जो हमने उत्तराखंड के अंदर देखा, गोवा के अंदर पहले से लागू है, इसको जमीन पर लाया जा सकता है। दोस्तों आखिर में अनअकैडमी दोस्तों आपके लिए लेकर आए एक शानदार ऑफर, Independence Day का ऑफर चल रहा है। मात्र चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको अनअकैडमी का जो हमारा पूरा फाउंडेशन कोर्स होता है वो अवेलेबल है, जिसमें जीएस, सीसैट और आपका टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल होगी। एक बैच दोस्तों कल से आपका स्टार्ट हो गया है इंग्लिश के अंदर, Freedom बैच, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। तीन नए बैच हिंदी मीडियम के लिए शिखर बैच 17 अगस्त से ही आपका प्रारंभ हो रहा है, ये और जो आपका ये Freedom बैच जो कल से आपका स्टार्ट हो चुका है, और 21 अगस्त से आपका लिबर्टी बैच स्टार्ट हो रहा है। अनअकैडमी का जो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है वो पहले से बहुत बेटर हुआ है। इसमें आपको रिवीजन मॉड्यूल, ऑफलाइन क्लास की रिकॉर्डिंग भी आपको मिलेगी, साथ में आंसर राइटिंग का इवेल्युएशन, इंटरव्यू गाइडेंस भी आपको से मिलेगी। और इसके अलावा बहुत सारे हमारे जो ऑप्शनल्स हैं वो भी आपको यहाँ पे आप कर सकते हैं अनअकैडमी के साथ जुड़कर। ये हमारे ऑप्शंस हैं। कोई भी दोस्तों आपको कोर्स लेना है तो आपको ये कोड याद रखना है, निपुण ए टेन।
इस कोड को दोस्तों आप यूज़ करेंगे और यूज़ कर कर आप मुझसे भी जुड़ सकते हैं। इससे आपको ऑफर भी मिल जाएगा, डिस्काउंट मिल जाएगा। मैं Indian polity, international relation, security, governance, ऐसे एथिक्स की क्लासेस जो है अनअकैडमी में लेता हूँ। तो इस वीडियो में इतना ही। अच्छा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा। मैं एक प्रश्न आपके लिए छोड़ के जा रहा हूँ कि क्या आप समर्थन में हैं यूसीसी के, और अगर विरोध में हैं तो क्यों हैं? और समर्थन में कोई लॉजिकली तर्क आपके पास में हो आप दीजिए। मैंने जो दिए उनके अलावा आपके पास में कोई तर्क हो, समर्थन में विरोध में जो भी है आप तर्क दीजिए। अगर होगा अच्छा मुद्दा कोई आप उठाएंगे, और भी कोई मुद्दा आप चाहें डिस्कशन कराना, चर्चा करना, मेरे साथ डिस्कस करना, तो आप कमेंट कीजिए, मैं उन मुद्दों पर भी चर्चा आपके साथ करूंगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।